दगडियो, आज की वीडियो में देखते हैं कि पहाड़ों में जन्मदिन किस प्रकार मनाया जाता है और हमारी बर्डे गल है मेरी भतीजी मुन्नू यहाँ वाक्या अक्टूबर 2020 का है और मुन्नू का पहला जन्मदिन हमारे ट्रेडिशनल तरीके में हल्दी कुटी जाती है घर को साफ करके सजाय जाता है और एक स्थान पर एपन डाले जाते हैं बिसुआर से यानि कि चावल के हाटे से और साथ मिलकर गाउवाले बनाते हैं खाना बिल्कुल उसी अंदाज में घर में भजन कीर्थन होते हैं बर्डे से रिलेटेड गाने गाये जाते हैं और जलाया जाता है दिया चुकि यह इसका पहला जन्मदिन है तो हमने पूरे गाउव को इन्वाइट किया है और घर में खुसी का माहौल है यह सुनिये जरा तो देखते हैं ट्रेडिशनल तरीके से जन्मदिन किस प्रकार होनाया जाता है एक पराद में फूल, अक्षद, पीठियां और जिसका बल्डे है उसे रखा जाता है साथ में चहरे पर, हातूं पर और पाउं पर हल्डी लगाई जाती है हल्डी हमेशा से ही यूमन बॉडी के लिए बेनिफिसियल होती है और यही पहाडी तरीके से जन्मदिन को मनाने के पीछे का कारण भी है सबी लोग एक एक कर अपनी तरफ से हल्डी लगाते हैं गिफ्ट देते हैं और पूरे वातावरों में हसी खुशी का माहौल बन जाता है अपनी तरफ से मीठा खिलाया जाता है और एक दुसरे को भी साओ किया जाता है और सबसे प्यारा लगता है सभी का साथ मिलकर काम करने का ये जजवा पूरी, सबजी, रायता, खील और नजाने कितने विंजन आज तर्यार है और लोगों को एक एक कर कुछ इस अंदाज में खिलाया भी जाता है चुकि नए जमाने से भी तालमेल बिठाना जरूरी है तो इस सब के बाद अरेजमेंट किया जाता है केक का और इस तरह पूरी सजावत में खेक को काटा जाता है और सबसे खास लगता है मुझे यहां का टुगेधरनेस फील कीजिए जड़ा एक एक कर सभी लोग बड़े गल को केक खिलाते है आपस में सेयर किया जाता है और काम ना की जाती है एक उजवल भविष्य की और इस तरह हमारी वीडियो और उसका बरड़े समाप्त होता है थैंक यू